दिखिए क्योंकि हर्याना के लोगों का आशीरवाद प्यार और जो हमने बाते कही हैं और जो पीछे हमने कारिया किया है पिछले दसवर्सों में आदणिये मोदी जी के नेत्रितम में जो हर्याना का एक समान रूप से विकास हमने किया है बिना भेद भाव के किया है इस विक आगे बढ़ाने का काम आदनीय मोदी जी के नेतिरतम में खरेंगे, क्योंकि जो युवाओं का एक विस्वास, जो विस्वास भारतिय जनता पार्टी को परोनों ने किया है, बिना पर्ची, बिना खर्ची के रोजगार उपलब्द कराना, और हर्याना को एक विकास की नई उ और गती उसको दे करके लोगों के हिट के लिए वो काम चालो हो, और हमने आदनीय मोदी जी के नेतिरतम में पिछले दसवर्सों में हर्याना का एक गती से विकास किया, उस विकास की गती को और आगे बढ़ाने का काम हम करेंगे, हमने कुछ इस चुनाव के अंदर संकल्प भी लिए है, और वो संकल्प भी हम पूरा करने का गती से काम करेंगे, ताकि हर लोगों के अपिक्शों के उपरी सरकार उतरे, ये सरकार जो हर्याना के अंदर बनी है, ये ग्रीव की सरकार है, ये किसान की सरकार है, ये महिला की सरकार है, ये युवा की सरकार है, जिनके हि सरकार मजबुती से लगातार कामों को आगे बढ़ाते हुए उनके जीवन को सरल सुगम करने का काम करेगे। प्राथन करते हैं। और मा कामख्या वो सक्ति पीठ है जो आशीरवाद जिसका दो देती है। और हम अब ये आशिरवाद लेने के लिए मा कामाख्या के चरणों में आये हैं कि हम हर्याना को गती से बिना भेदभाव के और बिना भेष्टा चार बिना लोगों को किस सुविधाओं के उपर मजबूती से खरा उतरते हुए हम गती से हर्याना प्रदेश को विकास की एक न के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाएं अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद